Hello friends, welcome back to my channel Priya's art gallery. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मैं कौन सा organicfertilizer अपने प्लांट्स के लिए यूज़ करती हूँ, क्योंकि आपने देखा होगा मैं अपने प्लांट्स की फ़ोटोज़ Instagram पे अपलोड करती रहती हूँ, तो आप काफ़ी लोगों ने कम्प्लीमेंट किया है कि मेरे प्लांट्स बहुत ही ग्रीन हैं और फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है उनमें। सो मैंने सोचा आपके साथ वीडियो शेयर की जाए कि मैं कौन सा fertilizer यूज़ करती हूँ। आपने बहुत सारे फर्टिलाइज़र्स की वीडियो देखी होंगी, लेकिन मुझे लगा कि आज आपके साथ अपना भी मैं एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो शायद ही आपके लिए भी फ़ायदेमंद हो। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, fertilizer बनाने के लिए आपको चाहिए रहेगा एक बनाना पील, डिस्पोजेबल बॉटल और सीज़र। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बनाना पील को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। आप देखिए मैं सीज़र से इसको छोटा-छोटा कट कर दूंगी। आप कैसे भी कट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको इतने ही छोटे पीसेस कट करने हैं, क्योंकि हमारा मेन मकसद है, अगर आप इसको छोटे-छोटे पीसेस में इसलिए कट करते हैं जिससे जो पील है उसका फर्मेंटेशन जल्दी हो। अगर हम पूरा का पूरा पील ऐसे डाल देंगे बॉटल के अंदर तो उसमें फर्मेंटेशन लेट होगा, लेकिन अगर हम कट करके पीसेस में डालेंगे तो इसका फर्मेंटेशन जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। सो, अब मैं ये सब पूरे बनाना पील बॉटल के अंदर फिल कर दूंगी और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। अब हम इस बॉटल को पानी से फिल कर देंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आपको पूरा बॉटल को फिल नहीं करना है, थोड़ी सी जगह आपको ऊपर छोड़नी है। अब हम इसका कैप लगा देंगे और ध्यान रखिएगा इसको आपको टाइटली बंद करना है। अब आप इसको कहीं पे भी रख दीजिए और ध्यान रखिएगा दो से तीन दिन में आप इसका कैप खोलकर इसमें जो भी गैस बनेगी वो आप निकाल सकते हैं ऐसे, और उसके बाद दोबारा ढक्कन को टाइटली बंद कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, ये गैस कहाँ से बनी है? जो फर्मेंटेशन होगा बनाना पील का, उससे क्या होगा, इसमें रिएक्शन होगा और गैसेस इवॉल्व होंगी। तो वो गैसेस को आपको निकालना ज़रूरी है, वरना ये बॉटल बस्ट हो जाएगी और fertilizer भी तैयार नहीं हो पाएगा।
सो आप धीरे धीरे देखेंगे कि गैस बनना इसमें कम होता जा रहा है। तो जब आपको लगे कि बिल्कुल इसमें गैस नहीं बन रही है तो इसका मतलब है कि आपका fertilizer तैयार हो गया है। ये प्रोसेस के लिए आपको कम से कम एक महीना लगेगा। जैसे कि मैं अपने प्लांट्स के लिए करती हूँ तो मुझे एक महीना इस fertilizer के बनने में ज़रूर लगता है। कंप्लीट फर्मेंटेशन के लिए वन मंथ बहुत ज़रूरी है। सो आपका fertilizer ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा। उसके बाद आप इसको छान के एक ग्लास, एक लीटर पानी में आप इसको यूज़ कर सकते हैं और अपने सारे प्लांट्स में डाल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं तो इसको अपने लिए vegetablegarden और फ्लावरिंग प्लांट्स दोनों में यूज़ करती हूँ। मैंने अब तक के अब तक इसको अपने टोमेटो प्लांट्स में और फ्लावरिंग प्लांट्स में सब में ही यूज़ किया है। तो मुझे तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद लगा है। आशा करती हूँ आप सबको भी इसके बेनिफिट्स मिलेंगे। और अगर आपको इसकी क्वांटिटी आप कभी गलती से ज़्यादा भी डाल दें अपने प्लांट्स में तो ये कोई भी हानि आपके प्लांट्स को नहीं देगा, इसके कोई भी नुकसान नहीं है। सो देखिए, ये मैंने दो महीने पहले बनाया था ये वाला fertilizer. इसमें मैंने संतरे के छिलके और बनाना का छिलका दोनों डाला है। फ्रेंड्स, मेरा एक और fertilizer की बॉटल है जो कि मैंने दो दिन पहले ही बनाई थी। इसका देखिए आप, पानी का कलर ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है क्योंकि इसमें अभी फर्मेंटेशन प्रॉपरली नहीं हुआ है। So this is it for the organicfertilizer video friends. आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपनी फ्रेंड्स के साथ। सो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching.